More on soluble salts के बारे में बात करते हैं। Soluble Salt के इससे पहले हमने दो मेथड्स देखे थे बनाने के और अब हम देख रहे हैं थर्ड प्रिपरेशन का मेथड। हम यहाँ पर preparation of soluble salts by action of an acid on a metal. तो यहाँ पर हमने जनरल इसका रिएक्शन लिख भी दिया है कि एसिड कोई भी हो और उसके साथ हम मेटल लेंगे और दोनों का रिएक्शन होगा। Reaction between acid and a metal undergo formation of soluble salt. तो यहाँ पर कौन सा सॉल्ट बनेगा? Soluble Salt बनेगा और साथ में यहाँ पर क्या इन्वॉल्व होगी? Hydrogen gas. तो हाइड्रोजन गैस जो है यहाँ पर निकलेगी। आ, अगर हम इसको देखें फॉर एग्जांपल यहाँ पर हमने मेटल ले ली है और इसके ऊपर जो है वो हम क्या करते हैं, एसिड गिराते हैं और एसिड के गिराने से क्या होता है कि मेटल और इस एसिड का रिएक्शन होगा और इसके नतीजे में जो चीज़ बनेगी वो होगा जी सॉल्ट और साथ में इस मेटल की सरफेस के ऊपर से कुछ बबल्स जो हैं वो बाहर की तरफ निकलते हुए नजर आएंगे। ये जो बबल्स बनते हुए बाहर नजर आएंगे ये किसके होंगे? ये हाइड्रोजन गैस के होंगे और इसको रिप्रेजेंट किया जाता है H2 और इसके साथ मैं यहाँ पर लिख देती हूँ गैस। तो हाइड्रोजन गैस के लिए ये फॉर्मूला यूज किया जाता है। यहाँ पर ये बात करते चलें कि पीरियोडिक टेबल यानी कि एक ऐसा टेबल जिसके अंदर तमाम एलिमेंट्स को जो कि अब तक डिस्कवर हुए हैं उनको उनके एटॉमिक नंबर यानी कि प्रोटॉन नंबर के हवाले से अरेंज किया गया है। उसके आ, हम कहते हैं कि वन और टू ग्रुप्स की मेटल्स को क्या किया जाता है, एसिड से रिएक्ट करवाया जाता है। और यहाँ पर हम पीरियोडिक टेबल ले आए हैं तो ग्रुप वन ये वाला है और ग्रुप टू ये वाला है। इसकी जो मेटल्स हैं उनको एसिड्स के साथ जो है वो रिएक्ट करवाया जाता है और इस तरह से क्या बनता है जी, Soluble Salt बनता है और साथ में हाइड्रोजन गैस बनती है। फॉर एग्जांपल यहाँ पर H2SO4 हम फर्स्ट एग्जांपल चले लिख लेते हैं। एक्वस सोल्यूशन इसका लेंगे और इसको किस मेटल के साथ हम रिएक्ट करवाते हैं जी, H2SO4 को two moles of sodium metal के साथ हम रिएक्ट करवाएंगे। सोडियम मेटल सॉलिड फॉर्म में लेंगे तो प्रोडक्ट में हमारे पास क्या बनेगा, सोडियम सल्फेट Na2SO4। ये क्या है, ये Soluble Salt है और ये एक्वस फॉर्म में बनेगा। एक्वस के लिए स्मॉल ए और क्यू लिख दिया है, तो इसका नाम लिख दिया है सोडियम सल्फेट सॉल्ट और साथ में H2 यानी कि हाइड्रोजन गैस फॉर्म में यहाँ पर बनेगी, उसके लिए स्मॉल जी हमने रिप्रेजेंट कर दिया है। सेकेंड एग्जांपल अगर देखें इसकी, तो हम यूज कर लेते हैं two moles of sorry two moles of hydrochloric acid का एक्वस सोल्यूशन हम लेंगे और इसको हम रिएक्ट करवाते हैं एक मेटल के साथ। कैल्शियम मेटल हम ले लेते हैं और इसके लिए सिंबल यूज करते हैं जी कैपिटल सी और स्मॉल ए। सॉलिड फॉर्म में हमने लिया है। इन दोनों का हम रिएक्शन देखेंगे कि HCl हमने ड्रॉप करना है या गिराना है कैल्शियम मेटल के ऊपर, तो प्रोडक्ट बनती है कैल्शियम क्लोराइड और यानी कि ये सॉल्ट है कैल्शियम क्लोराइड सॉल्ट। चलें इसके साथ हम लिखते हैं और इसके साथ साथ प्रोडक्ट में क्या बनेगी, हाइड्रोजन गैस। तो उसको H2 इस तरह से फॉर्मूला की फॉर्म में हम लिखते हैं और साथ में स्मॉल जी लगा दिया जाता है। थर्ड एग्जाम्पल हम देखते हैं कि हमने एक एसिड लेना है और उसको एक और मेटल के ऊपर जो है ड्रॉप करवाना है या गिराना है। तो एसिड हम ले लेते हैं जी two moles of hydrochloric acid और इसके साथ हम मेटल जो ले रहे हैं वो है मैग्नीशियम मेटल, सॉलिड फॉर्म में लेंगे। तो एक्वस सोल्यूशन के अंदर जो सॉल्ट प्रिपेयर होगा वो होगा मैग्नीशियम क्लोराइड सॉल्ट और साथ में हाइड्रोजन गैस जो है वो इवॉल्व होगी। तो सॉल्ट का नाम लिख देते हैं मैग्नीशियम क्लोराइड सॉल्ट और ये तमाम क्या है, ये Soluble Salt हैं। उसके बाद हम Soluble Salt को प्रिपेयर करने का फोर्थ मेथड देख रहे हैं, preparation of soluble salts by action of an acid on metal carbonate. Metal carbonate के ऊपर एसिड जो है वो हम गिराएंगे या हम रिएक्शन देखेंगे दोनों का, तो क्या बनेगा, soluble salt. Metal carbonate will react with mineral acid, आपस में हम कहते हैं कि दोनों का रिएक्शन होता है और उसके बाद प्रोड्यूस होता है जी उस मेटल का सॉल्ट जो कि Soluble Salt है, साथ में बनेगा वाटर और साथ में एक गैस प्रोड्यूस होगी जो कि है कार्बन डाइऑक्साइड गैस। तो सबसे पहले हम two moles of hydrochloric acid ले लेते हैं, इसका एक्वस सोल्यूशन हमने यहाँ पर यूज करना है और यहाँ पर यूज करेंगे सोडियम कार्बोनेट Na2CO3 और इसका भी हमने क्या लेना है जी, एक्वस सोल्यूशन प्रिपेयर करना है। और उसके बाद क्या होगा, इन दोनों का आपस में रिएक्शन होने के बाद two moles of sodium chloride बनेंगे, NaCl इसको लिखा जाता है। इसके साथ साथ क्या प्रोड्यूस होगा, वाटर इन लिक्विड फॉर्म में प्रोड्यूस होगा। यहाँ हमने स्मॉल एल लिख दिया है और सोडियम क्लोराइड चूंकि एक्वस सोल्यूशन के अंदर सॉल्ट बन रहा है Soluble Salt, तो इसके साथ स्मॉल ए और क्यू लिख दिया है और कार्बन डाइऑक्साइड चूंकि गैस फॉर्म में है तो इसके साथ स्मॉल जी लिख दिया है।
यहाँ ये याद रहे कि ऑर्गेनिक एसिड यूज़ नहीं करें। ऑर्गेनिक एसिड जैसे कि सिरका वगैरह है या विनेगर है, ऑर्गेनिक एसिड्स वो वाले एसिड्स होते हैं जो हम डिफरेंट हम कहते हैं कि फ्रूट्स वगैरह में से हासिल कर सकते हैं या डिफरेंट और भी जो फूड सब्सटेंस होते हैं उनसे हम प्रिपेयर करते हैं। ये मिनरल एसिड्स वो होते हैं जो नमकियात में से निकलते हैं और कुछ रिएक्शंस के बाद ये जो है वो बनते हैं। इसके अलावा इनके सोर्स जो है वो इनऑर्गेनिक सोर्स होते हैं। चलिए हम दूसरे रिएक्शन की तरफ चलते हैं जो कि preparation by of soluble salt होगी, जिसमें हम एसिड को मेटल कार्बोनेट के साथ रिएक्ट करवाएंगे। तो यहाँ हम देख रहे हैं कि HCl ही हमने लिया है, लेकिन कार्बोनेट हमने चेंज कर दिया है। सोडियम कार्बोनेट के बजाय हमने सोडियम हाइड्रोजन कार्बोनेट ले लिया है। एक्वस सोल्यूशन में ही इसका हम देख रहे हैं कि रिएक्शन हम करेंगे तो इसकी प्रोडक्ट में नमक बन जाएगा, NaCl खाने वाला नमक, और टेबल सॉल्ट भी हम जिसे कह सकते हैं। इसके साथ साथ वाटर बनेगा लिक्विड फॉर्म में और कार्बन डाइऑक्साइड गैस बनेगी। तो ये दोनों क्या है, सोडियम क्लोराइड सॉल्ट है। इसके साथ हमने यहाँ लिख भी दिया है। थर्ड एग्जाम्पल में हम ऐसा करते हैं कि H2SO4 का एक्वस सोल्यूशन लेते हैं और इसको रिएक्ट करवाते हैं किसके साथ, मेटल कार्बोनेट यानी कि सोडियम मेटल है तो इसका कार्बोनेट क्या है जी, Na2CO3, इस तरह से हमने ऊपर भी मेंशन किया है। और एक्वस सोल्यूशन इसका लेंगे, स्मॉल ए और क्यू रिप्रेजेंट कर दिया है। अब जैसे ही हम देखेंगे कि ये दोनों आपस में रिएक्ट करेंगे तो क्या बनेगा, इसी मेटल का यानी कि सोडियम मेटल का सॉल्ट जिसे हम कहते हैं सोडियम सल्फेट सॉल्ट, और इसके साथ साथ क्या बनेगा जी, वाटर, जिस तरह से हमने ऊपर देखा है लिक्विड फॉर्म में, और साथ साथ कार्बन डाइऑक्साइड गैस फॉर्म में बनेगी। इसके लिए स्मॉल जी लिख देते हैं। तो आज हमने स्टडी किया More on Soluble Salts के बारे में, जिसमें हमने दो और मजीद मेथड देखे हैं और Soluble Salt को बनाया है।